Hello friends, welcome to my Study Fit channel. दोस्तों, आज मैं flexibility यानी लचीलापन के बारे में बता रही हूँ। दोस्तों, sports training के अंतर्गत यानी Components of sports training के पांच कंपोनेंट्स माने जाते हैं मुख्य रूप से, जो है strength, endurance, flexibility, speed and coordination. उसमें से मैं स्ट्रेंथ एंड Endurance के बारे में एंड sports training क्या है, कितने कंपोनेंट्स होते हैं, थ्री पार्ट में वीडियो बनाया है। ये चौथा पार्ट है आपका flexibility के बारे में। आप तीनों पार्टों को देखने के लिए चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर के, sports training के प्लेलिस्ट में जाकर के उन सभी वीडियो को वॉच कर सकते हैं एंड अपनी तैयारी को बेहतर बना सकते हैं। तो दोस्तों चलिए जानते हैं लचीलापन क्या है यानी flexibility क्या है। दोस्तों flexibility जैसे कि आप जितने भी टॉपिक पढ़ेंगे उसका पूर्ण निचोड़ मैं बताती हूँ, और जितना पढ़ने के बाद लचीलापन से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन पूछेगा तो आप कोई भी कंफ्यूजन नहीं रहेगा। बस आप वीडियो को शुरू से लास्ट तक देखते रहिए। दोस्तों जैसा कि लचीलापन यानी flexibility यानी हमारा बॉडी मूवमेंट एकदम स्फूर्तिवान होना चाहिए। जैसा कि दोस्तों लचीलापन का मापन फ्लेक्सोमीटर से किया जाता है। लचीलापन जो है एक गामक योग्यता है यानी मोटर योग्यता है, मोटर एबिलिटी है, जो कि किससे रिलेटेड होता है हमारा, इस एक किससे समन्वय होता है, जो कि एक केंद्रीय तंत्रिका तंत्र की समन्वय प्रक्रिया और ऊर्जा उत्पादन पर निर्भर करती है। दोस्तों जैसा कि मैं Endurance वाले पार्ट में बताई थी कि Endurance जो है मुख्य रूप से निर्भर करती है हमारे कार्डियो रेस्पिरेटरी Endurance एंड ऊर्जा उत्पादन पर। उसी प्रकार हमारा जो लचीलापन है वो मैटर करता है, सम, उसका समन्वय प्रक्रिया निर्भर करता है केंद्रीय तंत्रिका तंत्र यानी सीएनएस यानी सेंट्रल नर्वस सिस्टम और ऊर्जा उत्पादन पर। दोस्तों कैसी ये सेंट्रल नर्वस सिस्टम की समन्वय प्रक्रिया पर हमारा flexibility निर्भर करता है। दोस्तों जैसा कि आपको यदि कोई सामान उठाना है, आपको कोई सामान उठाना है तो अपने बॉडी को मूवमेंट तो करना पड़ेगा। तो फिर जो ही आपके मन में विचार आया कि हमको सामान उठा के यहाँ लाना है या उठाना है, तो ही आपकी जो सेंसरी न्यूरॉन्स होती हैं, जैसे कि आप न्यूरॉन्स के बारे में पढ़े होंगे कि सेंसरी न्यूरॉन, मोटर न्यूरॉन और इंटरमीडिएट न्यूरॉन तीन प्रकार की होती है, जिसमें से हमारे जो सेंसरी न्यूरॉन्स होता है वो हमारे संदेशों को ग्रहण करके हमारे मस्तिष्क तक पहुंचाती है। और जो मोटर न्यूरॉन्स होता है वो हमारे मस्तिष्क से सूचनाओं को स्पाइनल कॉर्ड से समस्त अंगों तक पहुंचाती है, जिससे हमारी सारी गतिविधि या क्रियाकलाप होती है। तो दोस्तों, जैसा कि जो ही हम किसी वस्तु को उठाने के लिए सोचते हैं तो हमारे बॉडी में फ्लेक्शन या एक्सटेंशन होगा ही, यानी हमारा जो मसल्स है वो फैलती है सिकुड़ने, हमारे मसल्स के फैलने या सिकुड़ने के कारण ही तो हमारे बॉडी में मूवमेंट होता है, यानी गति होता है। तो जो ही हम सोचेंगे कि हमको कोई सामान उठा करके यहाँ रखना है, जो ही हम सोचेंगे कोई सामान उठाना है, तो हमारी जो सेंसरी न्यूरॉन्स होगी, जो हमारे मस्तिष्क तक सूचनाओं को प्रेषित करती हैं, भेजती हैं, वो न्यूरॉन्स हमारे मस्तिष्क तक उस विचार को पहुंचा देंगी और वही विचार को हमारे जो मोटर न्यूरॉन्स हैं हमारे अंगों तक पहुंचा देंगे, हमारे मसल्स तक पहुंचा देंगी और हम उस सामान को उठा करके, यानी हमारा मसल फैलेगा और सिकुड़ेगा, यानी फ्लेक्शन एक्सटेंशन करेगा, उसके बाद वो क्रिया आपका जारी हो जाएगा। तो मुख्य रूप से यही बताना था, जो हमारा लचीलापन है, जो हमारा flexibility है, वो हमारे केंद्रीय तंत्रिका तंत्र की समन्वय प्रक्रिया यानी ऊर्जा उत्पादन पर निर्भर करती है। दोस्तों, लचीलापन में क्या होता है? संकुचनशीलता यानी पेशियों का सिकुड़ना, फैलना, यानी फ्लेक्शन एक्सटेंशन, ठीक है। गति गतिशीलता के विशेष गुण है पेशियों में लिगामेंट, और किसी के कारण ये सब होता है? पेशियों में लिगामेंट से संबंधित, ये मुख्य रूप से लिगामेंट टेंडन से संबंधित होता है, इसको विशेष रूप से ध्यान में रखिएगा। और अक्सर हमारे बॉडी के ज्वाइंट्स पर होते हैं। गति गतिशीलता लचीलापन का जो संबंध होता है वो गति की मात्रा पर से संबंध होता है। ये रेंज ऑफ मूवमेंट, हमारी गति की मात्रा कितनी है उस पर निर्भर करता है। दोस्तों, अब तक तो जान गए होंगे कि लचीलापन क्या है। लचीलापन इस प्रकार सभी बातों से निष्कर्ष निकलता है कि लचीलापन जो है वो हमारी जोड़ों, लिगामेंट्स तथा टेंडन की वह क्षमता है जो किसी गति या क्रिया या अभ्यास को अधिकतम आयाम यानी लंबे प्रसार यानी ग्रेटर एम्पलीट्यूड ऑफ रेंज के साथ तक किया जाता जा सके या उसका संपादन की योग्यता संपन्न किया जा सके, वही हमारी लचीलापन है। और संकुच इसका गुण होता है, यह इसमें संकुचनशीलता, प्रत्यास्था, गतिशीलता और फुर्ती का गुण होता है, ठीक है। दोस्तों, जितने भी हमारे जिम्नास्टिक क्रियाएं होती हैं वो flexibility का सबसे सर्वश्रेष्ठ एग्जाम्पल है, ठीक है। तो इस प्रकार आप समझे कि हमारे जोड़ों पे, हमारे जो हमारे बॉडी के ज्वाइंट्स होते हैं उनके आसपास होने वाली जो गति होती है, वो, वो होने वाली गति ही लचीलापन कहलाता है। जैसे कि दोस्तों आपने जैसे कि बॉडी मूवमेंट के बारे में पढ़ा होगा कि कौन कौन सी गतियां होती है हमारे फ्लेक्शन, एक्सटेंशन, एंड एबडक्शन, एडक्शन, बहुत सारी गतियां देखी होंगी। तो हमारे जो ज्वाइंट्स होते हैं वो हमारे गति का कार्य करते हैं। ज्वाइंट्स क्या करते हैं? गति का कार्य करते हैं। वहीं पे हमारा flexibility होता है। दोस्तों जैसा कि हाँ आप तो समझ गए कि हमारे जो लचीलेपन का संबंध जो है जोड़ से है। एग्जाम्पल के लिए यदि हमारे पीठ के कूल्हे के जो, जोड़ जो है अगर उसमें लचीलापन है तो कूल्हे के जोड़ की गति जो है वृद्ध बृहद रेंज यानी आयाम के साथ किया जा सकता है। अतः एक कोण या जोड़ का अंश डिग्री है, एक कोण जो, जो है वो कोण हमारा फैलाव, एक्सटेंशन, फ्लेक्शन उसको कर सकते हैं अच्छे से, यानी कूल्हे की गति जो है बृहद आयाम के साथ किया जा सकता है। लिगामेंट में दोस्तों लिगामेंट हमारी जो होती है, जैसे कि लिगामेंट के कारण ही तो हमारे, हम अपने पेशियों को फैला पाते हैं। और दोस्तों अभी तक आप लिगामेंट एंड टेंडन्स के बारे में नहीं जानते होंगे तो मैं बताती हूँ कि जो हमारे टेंडन्स होते हैं वो हमारे पेशियों को यानी कंकाल पेशियों को, रेखित पेशियों को हमारे हड्डियों से जोड़ती हैं। एंड जो लिगामेंट्स होता है वो हमारे हड्डियों को हड्डियों से जोड़ों पर जोड़ती हैं। एक हड्डी दूसरी हड्डी से किस प्रकार जुड़ा होता है? लिगामेंट्स के द्वारा ही। तो लिगामेंट्स में बहुत सारी इलास्टिसिटी होती है, जैसे रबड़ होता है ना, कभी खींच देंगे तो बड़ा हो जाएगा, फिर छोड़ देंगे तो वो छोटा हो जाएगा। इसी प्रकार हमारे लिगामेंट्स में ये होता है खिंचाव यानी फ्लेक्शन एक्सटेंशन की क्षमता होती है, उसमें इलास्टिसिटी होती है और इसी के कारण हमारी जो पेशियां हैं वो फैलती और सिकुड़ती हैं। तो आप जान सकते हैं कि हमारे जोड़ों के आसपास टेंडन एंड लिगामेंट्स के कारण जो गति उत्पन्न होती है वही हमारी flexibility है, लचीलापन है। तो लचीलापन में जो है लिगामेंट्स तथा पेशी की स्ट्रेचेबिलिटी तथा इलास्टिसिटी एंड ज्वाइंट्स की मोबिलिटी तथा पेशियों की सप्लीनेस विकसित होती है। तो हम जानते हैं कि स्ट्रेचेबिलिटी या इलास्टिसिटी क्या है एंड ज्वाइंट्स की मोबिलिटी क्या है एंड सप्लीनेस क्या है। तो सबसे पहले जानते हैं कि स्ट्रेचेबिलिटी तथा इलास्टिसिटी क्या है। दोस्तों जैसा कि हम अपने पेशियों को फैलाते हैं और सिकुड़ते हैं, यानी कि फ्लेक्शन और एक्सटेंशन करते हैं, मोड़ते हैं और फैलाते हैं, यानी फ्लेक्शन और एक्सटेंशन करते हैं, तो हमारे जो पेशी और लिगामेंट्स की एक, तो हमारी स्ट्रेचेबिलिटी या इलास्टिसिटी क्या है कि पेशी या लिगामेंट्स की ये एक विशेषता है जो फैलने के पश्चात अपने सामान्य आकार व लंबाई में आ जाते हैं। जब हम मस-, मसल्स को फैलाने के बाद फिर वो अपने सामान्य आकार और लंबाई में आ जाते हैं, इसी को स्ट्रेचेबिलिटी या इलास्टिसिटी कहते हैं। या अपने नॉर्मल भाषा में समझ सकते हैं कि हमारे फ्लेक्शन और एक्सटेंशन की जो क्रिया होती है फिर अपने स्थान पर आ जाना, वही हमारा स्ट्रेचेबिलिटी या इलास्टिसिटी है।
यानी कि फैलने के पश्चात अपनी पूर्व अवस्था में आ जाना, सामान्य अवस्था में आ जाना पेशियों का, यही हमारी स्ट्रेचेबिलिटी या इलास्टिसिटी है। अब बात करते हैं सप्लीनेस क्या है। सप्लीनेस वो है दोस्तों कि पेशी की वह क्षमता जो किसी क्रिया को करते समय कम तनाव यानी कि लो टेंशन में रहती है। जब हम कोई क्रिया कर रहे हैं उस समय हमारी पेशियां कम तनाव में रहती हैं या लो टेंशन में रहती हैं, उसी को हम सप्लीनेस कहते हैं। एंड मोबिलिटी क्या होता है? मोबिलिटी वह होता है कि जोड़ की वह क्षमता जो जोड़ के पास के अंग को कई तल में गति प्रदान करता है, उसे मोबिलिटी कहते हैं। ठीक है, मोबिलिटी वह है जो जोड़ों की वह क्षमता जो जोड़ के पास के अंग, जोड़ के पास जो अंग है उनको कई तलों में गति प्रदान करता है, वही हमारी मोबिलिटी है। वही हमारी क्या है? मोबिलिटी है। जैसे हमारे सबसे ज्यादा मोबिलिटी हम कर सकते हैं तो ज्यादातर हम अंगूठे को कर सकते हैं, क्योंकि ये अंगूठा चारों तरफ गति करता है, सभी अंगुलियों के पास पहुंच जाता है। तो ये था लचीलापन क्या है। दोस्तों लचीलापन का सबसे बेस्ट एग्जाम्पल है जिम्नास्टिक। जिम्नास्टरों में बेस्ट लचीलापन यानी गतिशीलता होती है। दोस्तों अब बात करते हैं लचीलापन के प्रकार यानी flexibility के प्रकार। दोस्तों flexibility जो है दो प्रकार का होता है, active flexibility and passive flexibility, यानी क्रियाशील और अक्रियाशील flexibility. एक्टिव flexibility यानी क्रियाशील flexibility भी दो प्रकार का होता है, स्टैटिक एंड डायनामिक। स्टैटिक मतलब स्थिर, डायनामिक मतलब गतिशील। तो ये दो प्रकार एक्टिव flexibility या पैसिव flexibility होता है। तो चलिए जानते हैं दोनों के बारे में। सबसे पहले हम बात करेंगे एक्टिव flexibility. एक्टिव flexibility का मतलब होता है स्वयं के द्वारा कोई अभ्यास करना या क्रिया करना बिना किसी सहायता से। तो यानी कि एक्टिव flexibility में क्या होता है कि इसमें जो गति की मात्रा होती है, यानी जो रेंज ऑफ मूवमेंट होता है, गति की मात्रा, उसमें वृद्धि स्वयं द्वारा किया जाता है, बिना किसी व्यक्ति या वस्तु की सहायता से हम उसमें वृद्धि कर लेते हैं, वही हमारा क्या होता है, एक्टिव flexibility. कहने का तात्पर्य आप समझ गए होंगे कि जैसे हम कोई गति कर रहे हैं या कार्य अभ्यास कर रहे हैं, उस अभ्यास में जो गति की मात्रा होती है उसको हम स्वयं द्वारा वृद्धि कर रहे हैं, बढ़ा रहे हैं, किसी व्यक्ति या वस्तु की बिना सहायता लिए। जैसे हमारे जो जोड़ों की स्ट्रेच करना, ठीक है, जैसे हमारे बॉडी में जो ज्वाइंट्स हैं उन सबको स्ट्रेच करना यानी खींचना, यह पैसिव flexibility से कम होता है।
यानी एक्टिव flexibility क्या है ये समझ गए। एक्टिव flexibility भी दो प्रकार का होता है, स्टैटिक और डायनेमिक। तो Static flexibility क्या है कि यह स्थिर अवस्था में गति की मात्रा यानी रेंज ऑफ मूवमेंट में वृद्धि में सहायता करता है। किसकी अवस्था स्थिर है, स्टैटिक है, मतलब स्टैटिक का अर्थ ही होता है स्थिर। स्थिर। तो स्थिर अवस्था में गति की मात्रा में वृद्धि करने वाला या करने में जो सहायक करे वही आपका स्टैटिक है। स्थिर अवस्था में गति की मात्रा यानी रेंज ऑफ मूवमेंट के वृद्धि में जो सहायता करे वही हमारा स्टैटिक है। जैसे कि आप खड़े होकर व्यायाम करते हैं, लेट कर करते हैं, ये सब खड़े होकर, बैठकर, लेट कर स्ट्रेच करने वाले व्यायाम, यानी सभी हमारे जो भी योगासन है वो सभी हमारे Static flexibility में आ जाएंगे। चाहे आप भुजंगासन करते हो, सर्वांगासन करते हो, पश्चिमोत्तानासन करते हो, नौकायन करते हो, मंडूकासन करते हो, त्रिकोणासन करते हो, जो भी आसन है, जितने भी आसन हैं, चाहे वो बैठकर करने वाला हो, खड़े होकर, लेटकर, ये सब स्ट्रेचिंग व्यायाम में आते हैं। और यही सभी योगासन किसमें आते हैं, Static flexibility में, यानी कि स्थिर लचीलापन में आते हैं। तो यह स्थिर अवस्था में गति की मात्रा में वृद्धि करता है, सहायता करता है। अब बात करते हैं Dynamic flexibility. Dynamic flexibility यानी गतिशील सहनशीलता। गतिशील सहनशीलता में यानी गति की अवस्था की, गतिशील अवस्था में गति की मात्रा का रेंज ऑफ मूवमेंट में जो वृद्धि बढ़ाने में सहायता करे, स्टैटिक स्थिर अवस्था में गति की मात्रा बढ़ाने में सहायता करता है। गतिशील यानी Dynamic flexibility गतिशील अवस्था में गति की मात्रा यानी range of range of movement में वृद्धि करने में सहायता करता है। ठीक है, जैसे हमारा दौड़ कूद में इनका प्रयोग सभी जिम्नास्टिक यो में यही शामिल होता है, यानी सभी जिम्नास्टिकों में ये शामिल होता है Dynamic flexibility. Gymnastic dynamic flexibility करते हैं, दौड़ कूद में इनका प्रयोग ज्यादा होता है। ठीक है, अब दूसरा क्या था, हमारे flexibility दो प्रकार का था, एक्टिव flexibility और पैसिव flexibility. एक्टिव flexibility में के बारे में मैंने बताया और उसके दो पार्ट हैं, स्टैटिक और डायनेमिक, उसके बारे में बताया। अब बात करते हैं दूसरा प्रकार का पैसिव flexibility. पैसिव flexibility जो होता है इसमें हमारे गति की मात्रा यानी रेंज ऑफ मूवमेंट में वृद्धि जो है किसी वस्तु अथवा व्यक्ति की सहायता से बढ़ाते हैं, यानी किसी पार्टनर की सहायता से हम बना बढ़ाते हैं अपनी गति की मात्रा range of movement passive flexibility में। जो कि एक्टिव में क्या था कि जो गति की मात्रा है उसमें वृद्धि स्वयं द्वारा करते हैं बिना किसी वस्तु व्यक्ति की सहायता से। लेकिन पैसिव flexibility क्या है कि गति की मात्रा रेंज ऑफ मूवमेंट में वृद्धि किसी वस्तु व्यक्ति की सहायता से बढ़ा ली जाती है। ठीक है, तो दोस्तों ये था आपके flexibility यानी लचीलापन के प्रकार।
अब बात करते हैं लचीलापन को विकसित करने की विधियां। तो दोस्तों How to develop flexibility यानी लचीलापन को बढ़ाने की विधियां। लचीलापन को विकसित करने की चार विधियां हैं: ballistic method, static method, dynamic method and PNF method. पहला बैलिस्टिक मेथड। बैलिस्टिक मेथड सबसे पुरानी विधि है। इसमें कैसे किया जाता है कि इसमें जोड़ों के कोण में वृद्धि रिदमिक, रिदमिक यानी लयात्मक ढंग से व काउंटिंग के साथ यानी गिन के, गिनने के साथ किया जाता है। स्ट्रेचिंग व्यायामों को ज़्यादा किया जाता है और जैसे कि लयबद्ध गीत हो गया, बाउंसिंग हो गया, स्विंग हो गया आदि से जुड़ी क्रियाकलाप बैलेंसिंग मेथड में, बैलिस्टिक मेथड के द्वारा किया जाता है। दोस्तों इस प्रकार से पूछा जाता है कि जोड़ों के कोण में रिदमिक रूप से व काउंटिंग के साथ वृद्धि किस प्रकार के, अ, मेथड में किया जाता है, तो आंसर होगा बैलिस्टिक मेथड। ठीक है, नेक्स्ट है आपका स्टैटिक मेथड। स्टैटिक मतलब स्थिर अवस्था में, यानी कि आप अपने कोण में वृद्धि, यानी कि कोण में वृद्धि अधिकतम सीमा तक करके उसे कुछ समय के लिए होल्ड करते हैं, रोकते हैं। वेरी इंपॉर्टेंट है दोस्तों, ये भी बहुत बार पूछा जाता है। यानी कि आप अपने कोण में वृद्धि करके कुछ सीमा तक उसको उसी तरह उसी स्थिति में रोके रखेंगे, होल्ड करके रखेंगे। तो ये होल्ड शब्द जिसमें भी आएगा वो स्टैटिक मेथड रहेगा। यानी कि अपने कोण में वृद्धि करके कुछ समय के लिए रोक दिया जाता है, होल्ड करके रखा जाता है, उस परिस्थिति को क्या कहते हैं, कौन सा मेथड कहते हैं लचीलापन के विकसित करने को, तो यह स्टैटिक मेथड हो गया। ये भी बहुत बेस्ट विधि है लचीलापन बढ़ाने के लिए। And dynamic method, dynamic method में जोड़ों के कोण में वृद्धि गति के कारण के साथ किया जाता है। ठीक है, इस प्रकार की लचकता में एक समान गति के साथ ताना जाता है। डायनेमिक मतलब गतिशील, तो गतिशील, गति के साथ वृद्धि किया जाता है जोड़ों के कोण में। और इस प्रकार की लचकता में एक साथ गति यानी मोशन के साथ ताना जाता है। नेक्स्ट है पीएनएफ मेथड। पीएनएफ का फुल फॉर्म होता है प्रोप्रियोसेप्टिव न्यूरोमस्कुलर फैसिलेशन। जो हमारे शरीर में न्यूरोमस्कुलर न्यूरॉन मसल्स का जो आपस में कनेक्शन होता है, जंक्शन होता है, उसके से रिलेटेड ये आपका flexibility है। जैसे कि प्रो, कई बार तो यही पूछ लिया जाता है कि पीएनएफ का फुल फॉर्म क्या है, तो क्या है प्रोप्रियोसेप्टिव न्यूरोमस्कुलर फैसिलेशन। यह लचकता बढ़ाने की सर्वोत्तम विधि है। दोस्तों अब यही यदि पूछेगा कि लचकता बढ़ाने की सर्वोत्तम मेथड कौन है, तो आपका PNF method, proprioceptive neuromuscular facilitation.
इसकी अधिकतम लचकता दोस्तों, कभी भी किसी भी चीज़ की अधिकतम लचकता जो होती है वो 180 डिग्री तक होती है। कितना होती है? 180 डिग्री तक होती है या 180 अंश तक होती है। ठीक है, अधिकतम लचकता जो है 180 अंश तक होती है, ये आप अच्छे से याद कर लीजिएगा। एंड प्रोप्रियोसेप्टिव न्यूरोमस्कुलर फैसिलिटेशन यानी पीएनएफ मेथड में क्या होता है, यह उच्च स्तर के खिलाड़ी द्वारा लचीलापन हासिल करने में सहायता करता है, जिसमें कि अधिकतम पेशी शिथिलन हासिल करने के एक प्रयास में इसे खींचने से पहले पेशी संकुचन का प्रयोग शामिल होता है, ताकि पेशी को अधिक से अधिक शिथिल किया जा सके। यह पेशी की रिसेप्टर ऑर्गन में तथा गतिविधियों को रेंज को बढ़ाने से में सहायता करता है, यानी कि रिसेप्टर ऑर्गन्स यानी जो हमारे सेंसरी न्यूरॉन्स होती हैं उसके गतिविधियों को बढ़ाने के रेंज को बढ़ाने में सहायता करती हैं। तो दोस्तों ये था आपके flexibility क्या है, कितनी प्रकार की होती हैं, उसके डेवलप करने के कितने मेथड्स हैं, इसके बारे में आप जानें। I hope कि आपको ये वीडियो अच्छे समझ में आया होगा। शॉर्ट में ही बताए, लेकिन पूरा इन्फॉर्मेशन है इसमें है, इससे बाहर कुछ भी नहीं आ सकता है flexibility के बारे में। तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट में जरूर बताइए, एंड वीडियो को कीजिए, ग्रुपों में भी शेयर कीजिए, जिससे आपके माध्यम से उन तक भी ये वीडियो पहुंच सके। तो दोस्तों ये इस Components of sports training के पांच पार्ट में से strength, endurance and flexibility clear हो गया। एंड नेक्स्ट वीडियो आपका Speed एंड Coordination होगा। दोस्तों ये था flexibility का फुल डिटेल में वीडियो जो आपके लिए वेरी हेल्पफुल होगा। एंड मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।